तो स्वागत है गाइस आपका एक और गेम प्ले वीडियो के अंदर। आज हम गाइस फिर से आ चुके हैं अपनी इकलौती फेवरेट गेम minecraft के अंदर। इकलौती कहना ज़्यादा नहीं हो जाएगा क्योंकि गाइस मैं फिलहाल तो काफ़ी टाइम से मतलब साल होने वाला है यार, मैं एक ही गेम खेली जा रहा हूँ और बहुत जल्दी मैं बहुत सारी गेम्स भी लाने वाला हूँ, मतलब गेम्स खेल भी रहा हूँ, बहुत सारी साइड में चल रही हैं, पर लाने वाला हूँ, लाने वाला बोली जाए तो ला कब रहा हूँ। तो फाइनली डेट, उसकी डेट भी फाइनल हो चुकी है, मतलब फाइनली उसकी डेट भी फाइनल हो गई है। अब वो आने वाला है जुलाई के बाद, जुलाई के बाद फाइनल है। आपको जुलाई के बाद जितने भी गेम्स मिलेंगे अलग अलग वैरायटीज़ मिलने वाली है और साथ ही साथ मेरी लाइव स्ट्रीम भी आने वाली है जुलाई के बाद। उसका रीज़न ये है क्योंकि मई और जून के स्टार्टिंग में हमारे प्री बोर्ड है, मे बी शायद जून के लास्ट वीक में ही मेरी नई वीडियोस आ जाए नए किसी नए गेम के ऊपर, पर तब तक हम खेलने वाले हैं minecraft. तो आज हम क्या करने वाले हैं, जैसे गाइस आपको याद ही होगा हम लास्ट दो वीडियोस में क्या कर चुके हैं, दो एंडर ड्रैगन मार चुके हैं, काफ़ी सारे लाइटर्स लूट चुके हैं, रह क्या गया उसका तो चलो हम करते रहेंगे। फिलहाल हम अपने एक प्रोजेक्ट पे काम कर रहे थे जो उससे पहले चल रहा था, वो था अपना अंडरग्राउंड सिटी, जिसके गाइस मैं पहले दो चीज़ें बना चुका हूँ, एक सी पोर्ट एक lighthouse. वैसे अपने सी पोर्ट कुछ खास बना नहीं, जैसे जैसे गाइस मैंने उसको दिया एक बड़ा सा प्यारा सा अपग्रेड, जिससे से वो अब सी पोर्ट से सी पोर्ट 2.0 बन चुका है और उसके लुक भी बदल चुकी है। तो फिलहाल मैं आपको वो दिखाने वाला हूँ और साथ ही साथ बनाने वाला हूँ एक मैसिव सा गेट। हमारी अंडरग्राउंड सिटी जो केव के अंदर है, वहाँ जाने के लिए एक बढ़िया सा एंट्रेंस भी तो होना चाहिए, जिसके लिए गाइस हम बनाने वाले हैं एक मैसिव सा काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग सा दिखने वाला एंट्रेंस, जो थोड़ा मिडिवल दिखेगा पर काफ़ी ज़्यादा ही खास दिखने वाला है। तो ज़्यादा बकचोदी मैं यहाँ नहीं करूँगा, मैं यहाँ से सीधा चलता हूँ, अपने हाथ वगैरह बाहर लाता हूँ। और फिलहाल मेरे को गाइस इलाइट्रा मिला हुआ है, इंचेंटमेंट लगी हुई है, पर मेरे हाथ में क्या है, यह है गाइस सिंपल रॉकेट, और आपको इसका कमाल दिखाता हूँ। काफ़ी छोटा सा बूस्ट है, ओ तेरी मुंह भिड़ते भिड़ते बचा। बट ये गाइस रॉकेट इतने काम के नहीं है, पर मेरे पास एक और रेसिपी है जिससे गाइस हम इस रॉकेट को थ्री टाइम मोर पावरफुल बना सकते हैं, जिसके लिए हमें चाहिए पेपर और तीन गन पाउडर। वैसे आप एक अमाउंट यूज़ कर सकते हो और एक समय तीन रॉकेट्स मिल जाते हैं। फिलहाल मेरे को मिल जाएगा सिक्सटी थ्री रॉकेट्स। मैं इनको थोड़ा साइड करता हूँ और सबसे पहले आपको दोनों का डिफरेंस दिखाता हूँ। आउच, हम यहाँ से जाने वाले हैं, हम सीधा वहाँ चलते हैं अपने जू के गेट की तरफ। आज हम गाइस यहीं से निकलने वाले हैं, तो जू का गेट बंद किया जाए।
और मैं अपना मुंह बढ़ाता हुआ सीधा थ्री स्टेज रॉकेट को फायर करता हुआ, देखो ज़रा कितनी ज़्यादा ही ऊपर आ गया। और यहाँ एक मस्त सी सॉफ्ट लैंडिंग लेते हैं। और वहाँ पे अपना जो गेट है वो ऊपर आ रहा है और अभी वो ऊपर लग चुका है। मैं ये देखो भाई, सिर्फ वन स्टेज रॉकेट, काफ़ी छोटा सा बूस्टर ना। आपको क्या लगता है अगर मैं यहाँ से कासल तक जाऊँगा तो मेरे को कितने रॉकेट लगेंगे? होपफुली दोनों रॉकेट लग जाएंगे। ये फर्स्ट, ये सेकंड। और अभी भी मेरा काम प्रॉपरली बना नहीं है, मेरे को अच्छे से बैलेंस करते हुए जाना पड़ेगा, ग्लाइड करते हुए। और मैं एकदम परफेक्ट लैंडिंग ले चुका हूँ। चलो खाना पीना गाइस, वैसे भी मेरा खाना ख़त्म होने वाला है, तो हम यहाँ से थोड़ा सा नीचे से खाना उठाते हैं। अरे यहाँ पे गाइस मेरे चेस्ट में काफ़ी सारा खाना पड़ा होता है, यहाँ पे खाली है। मेरे को गाइस खाना उठाने के लिए अंदर ही जाना पड़ेगा। अंदर गाइस अपने पास बहुत सारा खाना रखा हुआ है। और उसके बाद गाइस मैं आपको थ्री स्टेज रॉकेट की पावर दिखाने वाला हूँ। और यहाँ हमें पम्पकिन पाई चाहिए, हमें पम्पकिन पाई चाहिए। खाना कौन देगा? ए, ये तो फार्मर है, तो फार्मर के पास अपने पास ब्रेड है। चलो ब्रेड हो गई, अपग्रेड हो जा भाई। चलो ये अपग्रेड हो गया। अब हमें मिलने वाला है बहुत सारे पम्पकिन पाई। जेब खाली, चलो कोई बात नहीं। ब्रेड को मैं यहाँ पे फेंकता हूँ। ब्रेड इतनी ज़्यादा पावरफुल नहीं होती, पर पम्पकिन पाई काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। तो ब्रेड यहाँ पे फेंकते हैं। चेस्ट में काफ़ी ज़्यादा सामान पड़ा होता है। और अभी हम जाने वाले हैं सी पोर्ट टू पॉइंट ओ की तरफ। और मैंने काफ़ी ज़्यादा गलत ही टर्न ले लिया। हम ठीक यहाँ से इसके ऊपर से एकदम ग्लाइड करते हुए जाएंगे। हमें बस यहाँ पे एक ही रॉकेट लगेगा और हम यहाँ से मस्त ग्लाइड करते हुए पहुँच जाएंगे अपने सी पोर्ट टू पॉइंट ओ की तरफ। और मेरे को काफ़ी अच्छा खासा बूस्ट मिला हुआ और काफ़ी ज़्यादा ही हाइट पे मैं पहुँचा हुआ हूँ। देख सकते हो मेरे हाथ मेरे पास है और मैं अपने आप ग्लाइड कर ही जा रहा हूँ। पर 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 इससे पहले मैं आपको सी पोर्ट टू पॉइंट ओ दिखाऊं, मेरी आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। जिन्होंने गाइस चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया ना, नीचे का आप लोगों को लाल रंग का Subscribe बटन दिख रहा है, जल्दी से जाओ उसे लाल से ग्रे कर दो। कर दिया है तो अच्छी बात है, अगर नहीं किया है तो कर दो। और साइड में आपको एक बेल आइकॉन मिलेगा, उसे जल्द से जल्द ऑन कर दो। और अभी हम देखने चलते हैं अपना सी पोर्ट टू पॉइंट ओ। मैं इसको कैमरा के एंगल से काफ़ी ज़्यादा छुपाने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि थोड़ा दूर से आएंगे तो व्यू भी अच्छा आएगा। और गाइस ये है हमारा सी पोर्ट 2.0, जिसकी गाइस आप देख सकते हो मैंने काफ़ी कुछ चेंज किया है। काफ़ी कुछ से मेरा मतलब है, मैं यहाँ फिलहाल ये बीकन तो गाइस टेम्परेरी है, इसको मत देखो। मैंने ये साइड में वॉल्स बना दी क्योंकि यहाँ पे सिंपल कॉन्क्रीट था, आई I mean mean, हमारे सिंपल स्टोन था जो देखने में काफ़ी ज़्यादा अजीब लग रहे थे और इसके लुक को भी ख़राब कर रहे थे। जैसे मैंने दोनों तरफ ये वॉल्स बना दी हैं जो एक तरह से हमारे इस एरिया को गार्ड करती हैं। और यहाँ पे गाइस मैंने वेयर हाउसेस को बदल दिया। पहले जो मैंने वेयर हाउस बनाए थे वो काफ़ी ज़्यादा बड़े थे और काफ़ी ज़्यादा बल्कि लग रहे थे और काफ़ी ज़्यादा मॉडर्न लग रहे थे, मतलब हमारे थीम से मैच नहीं हो रहे। हमने काफ़ी ज़्यादा मिडिवल सा फ्लोर बना दिया और उसके ऊपर सीधा मॉडर्न बेस हमारा वेयर हाउस। तो मैंने गाइस थोड़े से ओल्ड थीम को अपना के वेयर हाउसेस बदल दिए और फिलहाल हमने काफ़ी सारे वेयर हाउस बना दिए हैं। पहले अपने पास कितने थे? 1 2 3 4, 4 ही वेयर हाउस थे गाइस अपने पास, और अभी हमारे पास काफ़ी सारे वेयर हाउसेज हैं। आप जो चाहें यहाँ रख सकते हो। यहाँ पे गाइस काफ़ी सारी छोटी छोटी शॉप्स हैं और यहाँ सी पोर्ट पे काफ़ी सारा सामान इधर उधर पड़ा हुआ है। यहाँ पे गाइस काफ़ी सारा वुड है जो यहाँ से ट्रांसपोर्ट होने वाला है। यहाँ गाइस अच्छे खासे मेलन आ रखे हैं, क्या ना इनमें से कोई मेलन काट लेते हैं। ओह अच्छा खासा खाना बन जाएगा। मेरे खाने के लिए तो अच्छे खासे मेलन मिल गए मेरे को। वैसे गाइस यहाँ पे एक आर्मर शॉप है जहाँ से आप आर्मर खरीद सकते हो। ये एक मेलन शॉप है, यहाँ से आप मेलन खरीद सकते हो, बट मैं तो उनका मेलन चुरा रहा हूँ यहाँ से। और ये गाइस एक मैप की शॉप, आपको कहीं भी जाना है ना, आपको हर जगह का मैप यहाँ पे मिल जाएगा। बातों में बोलो, सच में नहीं मिलने वाला। और उसके बाद एक पम्पकिन शॉप, यहाँ पे गाइस पम्पकिन से चीज़ें मिलेगी, यानी पम्पकिन पाए। ये पम्पकिन पाई नहीं बनाता क्या जी? चलो ये बनाता है कि नहीं बनाता हमें नहीं पता। और यहाँ पे गाइस एक फ़िश की शॉप है, आपको फ़िश खरीदना ही मिल जाएगा। एमेथिस्ट क्रिस्टल्स गाइस, आपको यहाँ से एमेथिस्ट क्रिस्टल्स भी बाय करने को मिलेगी, क्योंकि गाइस एमेथिस्ट क्रिस्टल की मदद से हम बना सकते हैं स्कोप, जो काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होता है। और फिलहाल रात हो रही है। यहाँ पे एक गोल्ड की शॉप है जहाँ पे आपको गोल्ड का बना हुआ सामान मिलता है। और यहाँ पे हमारे पास एक बीकन है जिसे फिलहाल मैंने हेस्ट और साथ ही साथ रीजनरेशन ले रखी है। रीजनरेशन ही है ना, हाँ रीजनरेशन ले रखी है। और चेस्ट में काफ़ी कुछ है। और गाइस यहाँ हमारे पास दो चेस्ट हैं, आई मीन दो शेल्कर बॉक्सेस हैं। इसके अंदर गाइस मैंने 3 स्टेज रॉकेट्स बहुत सारे भरे हुए हैं और दूसरा इसके अंदर splash potion of night vision काफ़ी सारा है जो फिलहाल मेरे हाथ में भी है। हम इसको अप्लाई करेगा, ऊपर मारेगा और हम खाना खाएगा। और आप देख सकते हो स्प्लैश पोशन का कमाल, लुक बदल चुकी है। उधर से फिलहाल ना मून राइज करा, ये रेस देख सकते हो। पर फिलहाल मैं क्या करने वाला हूँ अभी गाइस, मेरे को एक मैसिव एंट्रेंस बनाने के लिए काफ़ी बड़ा पोर्शन साफ करना है। आप देख सकते हो ये इतना बड़ा माउंटेन है और इसमें से मेरे को काफ़ी बड़ा हिस्सा कट करना है, जिसके बाद हम वहाँ पे अपना काम शुरू कर सकते हैं। पर मैं फ़िलहाल सोना चाहता हूँ और सोने से पहले मैं थोड़ा मज़े करना चाहता हूँ। तो मैं यहाँ हमारे टावर के अंदर आऊँगा और पहले जाके मस्त नींद मारूंगा, उसके बाद मैं काफ़ी सारी खुदाई करने वाला हूँ। मैं तो अपनी नींद मार के उठ चुका हूँ, मेरे रॉकेट्स भाई कम होते जा रहे हैं क्योंकि गाइस मैं रॉकेट्स का काफ़ी ज़्यादा यूज़ करता हूँ। यहाँ पे काफ़ी सारे ज़ॉम्बीज़ भी थे। ओ बे तेरी भांस का, ये तो अभी हमें सरप्राइज़ देने वाला था। अगर हमारा गाइस अगर मेरा ध्यान नहीं जाता ना तो ये अभी अभी मेरे को सरप्राइज़ दे देता।
और अभी हमें क्या करना है, हमें यहाँ कुछ नहीं करना, हमें वहाँ करना है। क्योंकि गाइस अभी मैं करने वाला हूँ बहुत सारी खुदाई और सबसे पहले मैं हटाने वाला हूँ डर्ट। और मेरे पास हेस्ट लगी हुई है और यानी आप मेरे शवल का कमाल देख ही सकते हो। यह है मेरी शवल जो काफ़ी ज़्यादा ही पावरफुल है। इसकी पावर का गाइस अंदाज़ा लगाओ। ओह, अंदर केव है गाइस। ये है हमारा मैसिव केव जिसके अंदर हम ठीक यहाँ से अभी तोड़ के एंट्रेंस बनाने वाले हैं। उतरी उतरी उतरी। ये थ्री स्टेज रॉकेट है गाइस, काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। और देख सकते हो गाइस मैं वहाँ पे काफ़ी बड़ा पोर्शन अभी तोड़ने वाला हूँ जिसके मदद से मैं वहाँ पे एंट्रेंस बनाऊंगा। अब मैं यहाँ से फिलहाल निकलने का रास्ता ढूंढता हूँ। ऊपर काफ़ी सारी केव्स हैं। ओह गाइस फर्स्ट टाइम है क्या है मस्त आउट लग गया। और हम यहाँ पे फिलहाल अपनी खुदाई शुरू करते हैं। अंदर क्रीपर है, हमें उनसे पंगा नहीं लेने, हम यहाँ अपनी खुदाई करते हैं मस्त। ये कम है गाइस, अगर आपको मेरी शवल ज़्यादा पावरफुल लग रही है तो मेरी पिकैक्स बिल्कुल बेकार है, इसमें इतनी पावर नहीं है, इससे खोदने में काफ़ी ज़्यादा ही टाइम लगने वाला है। पर मेरे को इन सबको मैनुअली तोड़ना पड़ेगा क्योंकि मेरे को इनको लेवल भी करना है। तो ये तुड़ाई का और खुदाई का काम मैं पहले करता है और फिर आपसे मिलता है। तो गाइस मैं फिलहाल मैप रूम में आ चुका हूँ ये देखने के लिए हमारा मैप अपडेट होने के बाद कैसा दिख रहा है। आप देख सकते हो यहाँ पे साइड वॉल पीस पे थोड़ी थोड़ी नज़र आ रही हैं और ये इतना सा हिस्सा जो आपको अभी अभी नज़र आ रहा है ये फ़िलहाल मैंने खोद के ही निकाला है, यानी काफ़ी बड़ा हिस्सा मैंने खोद के निकाल दिया है। और हमारा सीपोर्ट गाइस काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। ये देखो गाइस यहाँ पे पड़े हुए हैं एमेथिस्ट क्रिस्टल्स और यहाँ पे भी एमेथिस्ट क्रिस्टल्स पड़े हैं, ये हमारे वाटरमेलन्स पड़े हैं, ये पम्पकिन्स हैं, ये बैरल्स हैं, यहाँ पे भी बैरल और ये काफ़ी सारा वुड है। ये yellow yellow I think pumpkins होगा और यहाँ काफ़ी सारा मेलन है और भी बहुत कुछ है। और मैं जितना मेलन मैंने चुराया था मैं उसको वापस रख चुका हूँ। मैं यहाँ से फ़िलहाल उड़ के नीचे जाने वाला हूँ आपको ये दिखाने के लिए कि मैंने कितना एरिया जो है साफ़ कर दिया है। ये देखो गाइस इस माउंटेन का काफ़ी बड़ा हिस्सा, काफ़ी ज़्यादा मैसिव हिस्सा जो है गायब हो चुका है। और अभी गाइस मैं इस जगह बनाने वाला हूँ अपना केव का एंट्रेंस। बट एंट्रेंस बनाने से पहले हमारी केव एंट्रेंस को, जो हमारे केव का गेट होने वाला है, उसको Support देने के लिए मैं बनाने वाला हूँ थोड़े से सपोर्टिव स्ट्रक्चर जो देखने में एक लुक भी प्रोवाइड करेंगे, हमारे गेट को एक स्ट्रक्चर भी प्रोवाइड करेंगे और जो भी वो करने वाले करेंगे। बट फिलहाल हम उसको बनाने वाले हैं, तो मैं उसको बनाने वाला हूँ यहाँ से। इतना सा गैप बहुत होगा। तो मैं इसकी हाइट फ़िलहाल थ्री ब्लॉक्स रख रहा हूँ क्योंकि गाइस मेरे को यहाँ पे एक गेट बनाना है जिसकी हाइट थ्री ब्लॉक्स होने वाली है।
अबे ये क्या हुआ? गाइस आपने देखा अभी क्या ही ग्लिच हुआ? जब से गाइस मैंने शेडर्स को अपग्रेड मतलब थोड़ा सा अपडेट किया है थोड़े थोड़े ग्लिचेस मेरे को देखने को मिला थोड़े थोड़े क्या काफ़ी ज़्यादा ही ग्लिचेस मेरे को देखने को मिल रहे हैं। फिलहाल मैं यहाँ से काफ़ी ज़्यादा ऊपर तक जाने वाला हूँ। अनदर वन अनदर वन और ये देखते हैं ज़रा थोड़ा दूर चलते हैं। और ये गाइस धीरे धीरे शेप पकड़ने लगा है बट अभी काफ़ी ज़्यादा एम्प्टी है। तो यानी अभी भी बहुत सारी मेहनत लगी और मेरे रॉकेट्स काफ़ी गलत टाइम पे फायर किया है। और यहाँ गाइस फ़िलहाल सनसेट होने वाला है। काफ़ी ख़तरनाक ये डाइव थी गाइस। मेरे को याद है मैंने जब ये लास्ट टाइम ये डाइव ट्राई की थी, मैं लगभग मरते मरते बचा था। लगभग आधी एचपी रह गई थी, आधा हार्ट। और फिलहाल मैं ज़्यादा मस्ती ना करते हुए अपना काम कंटिन्यू करता हूँ। यहाँ ऊपर जाऊँ कैसे? तो गाइस इतनी देर की मेहनत के बाद फाइनली मैं पहला टावर, सिर्फ पहला जो स्ट्रक्चर है उसको थोड़ा कंप्लीट कर चुका हूँ। अभी मेरे ख्याल से थोड़ी बहुत डिटेलिंग बची होगी, तो वो तो दूर जाने के बाद पता चलेगा कितनी डिटेलिंग बची है। और अभी इसकी शेप धीरे धीरे कुछ ऐसे आने लग चुकी है जो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रही है दूर से। आई मीन थोड़ा दूर चल के देखते हैं यार, थोड़ा हम गाइस दूर चलते हैं और वहाँ से इसकी लुक देखते हैं ये कैसी आ रही है। थोड़ा एंगल से देखा जाए। अब धीरे धीरे गाइस इसकी थोड़ी थोड़ी शेप आने लग गई है। आई I mean mean, अभी तो मैंने पहला टावर ही बनाया है और अभी एक और बनाना बाकी है। और अभी गाइस मेरे को सिर्फ एक ही स्नैप करना है, आपके सामने दूसरा टावर भी आ जाएगा। बस थ्री टू गो। तो गाइस आपके सामने आ चुका है दूसरा टावर और जिसको बनाने में काफ़ी ज़्यादा ही मेहनत लग चुकी है। मैं ज़रा अपने हाथ सामने लाऊं और देख सकते हो गाइस जो डिट्टो एक जैसे बने हैं, पर इनमें काफ़ी सारे माइनर एडजस्टमेंट्स हैं जो एक दूसरे से काफ़ी अलग है। वो एडजस्ट में फ़िलहाल कुछ नहीं है क्योंकि मैंने गाइस दोनों को एक जैसा आइडेंटिकल बनाया है, बट फ़र्क ये है कि ये इधर की दीवार से जुड़ता है, वो उधर की दीवार से जुड़ता है। पर गाइस आपको एक चीज़ बताऊं, मैं एक अच्छी सी पोजीशन ले लेता हूँ पहले। और गाइस मैं इन टावर्स की साइज यही रखता हूँ और अभी मैं अपना गेट बनाता हूँ ना तो वो आधे से ज़्यादा माउंटेन को खाने वाला है। यानी मेरे को इसकी एक और लेयर बनाने की ज़रूरत है जो इससे थोड़ी छोटी हो, जो हमारे गेट को एक इक्वल सा साइज दे, ना ज़्यादा बड़ा ना ज़्यादा छोटा। तो फिलहाल मैं इसकी एक और लेयर बनाने वाला हूँ, जिसके लिए गाइस मेरे को यहाँ से नीचे उतर के मस्त भाग दौड़ के पूरा काम करना पड़ेगा। उससे अच्छा मैं सीधा एक स्नैप मारेगा जो आप लोगों के लिए भी अच्छा रहेगा। थ्री टू गो। तो गाइस मैं बचे हुए बाकी दो टावर्स को भी खड़ा कर चुका हूँ और जो फिलहाल कुछ ऐसे लग रहे हैं, मतलब जैसे मैंने ऊपर बनाया सेम ही मैंने नीचे बना दिया, थोड़े मतलब काफ़ी ज़्यादा आइडेंटिकल हैं। और एक बार नीचे चल के ही दिखाते हैं आपको मैंने क्या बनाया। और तेरी मुंह काफ़ी ज़्यादा भिड़ता रहता है मेरा।
और सामने स्पाइडर आ चुकी है। हेलो, निकल लो। तो गाइस ये हमारे दोनों टावर्स हैं जो देखने में काफ़ी ज़्यादा आइडेंटिकल हैं। आई I mean mean, चार टावर्स हैं। और यहाँ पे गाइस मैंने काफ़ी सारा एरिया और साफ कर दिया क्योंकि गाइस हमारा गेट जो है वो काफ़ी ज़्यादा केव के अंदर भी आने वाला है। यानी एक तरह से एक स्टेशन समझ लो, यहाँ पे लोग आते हैं अपना सामान लेके आते हैं। तो उस लुक के लिए गाइस मेरे को इसको काफ़ी ज़्यादा अंदर भी लेके जाना पड़ेगा। और यहाँ एक क्रीपर क्या कर रहा है, पास में ही है, निकलो यहाँ से। हेलो, निकल लो। और गाइस मेरे से गलत डाइव बच चुकी है। गाइस इतना काम करने के बाद अभी ये एरिया कुछ ज़्यादा अंदर से ऐसा लगता है और मेरे को यहाँ से निकलने का एक परफेक्ट रास्ता चाहिए। हम सीधा lighthouse पे ही चलते हैं। उत्तरी उत्तरी उत्तरी, चलो हम यहाँ पे लैंड हो ही चुके हैं। बट अभी गाइस यहाँ पे लैंड होना ज़रूरी नहीं था, अभी आगे और भी काम है। तो अभी गाइस मैं क्या करने वाला हूँ, जैसे ये दोनों टावर्स हैं, इन दोनों के बीच में मैं एक छोटी सी बॉर्डर लाइन बनाने वाला हूँ, यानी एक छोटा सा लेवल फ्लोर बनाने वाला हूँ जिसके नीचे मैं अपना गेट बनाने वाला हूँ। और उस लेवल पर थोड़ी डिजाइनिंग करने के लिए मैं काफ़ी सारा वुड और काफ़ी सारा स्टोन यूज़ करने वाला हूँ। तो मेरे को यहाँ स्काफोल्डिंग्स पे जाना पड़ेगा और यहाँ सबसे पहले एक वुड की लेयर, I mean stone की लेयर लगानी पड़ेगी। तो सबसे पहले उत्तरी किस्मत ही ख़राब है। हम यहाँ से फिर से चलते हैं ऊपर। डाइव बहुत संभाल के संभाल के संभाल के, उत्तरी बच गया। फिर भी गाइस हेल्थ मेरी काफ़ी ज़्यादा जाती है। मेरे को इलाइट्रा के साथ गाइस काफ़ी ही ज़्यादा प्रैक्टिस की ज़रूरत है। तो मैं यहाँ पे एक अच्छे खासे हाइट पे आता हूँ। I mean ये हाइट तो काफ़ी है, इनफ है। तो हम पहले यहाँ पे स्टोन लगाते हैं, ठीक है। और मैं यहाँ से फिलहाल स्टोन को एक दूसरे से कनेक्ट करता हूँ। उसके बाद एक और लेयर, मतलब बीच में मैं जिस तरह मैंने यहाँ पे गैप डाल के वुड फिल किया, मैं वैसे वुड फिल करने वाला हूँ और उसके बीच में एक डिज़ाइन बनाने वाला हूँ जो बनेगा हमारे काफ़ी सारे क्वार्ट्ज ट्रेस से और साथ ही साथ क्वार्ट्ज स्लैब से। अब वो डिज़ाइन कैसा बनने वाला और कैसा दिखने वाला है उसके लिए तो आपको वेट करना पड़ेगा जब तक मैं इसको बना रहा हूँ। तो गाइस मैं फ़िलहाल खाना खा के सो के उठ चुका हूँ और यहाँ फिर से वाइन्स काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है, यानी इनको कटाई की ज़रूरत है। पर मेरे को काफ़ी ज़्यादा भूख लगी है। उत्तरी यहाँ पे एक वाइन मिल गया, ग्लो बेरी भी मिल चुकी है। फिलहाल हम यहाँ से बाहर चलते हैं और बाहर एक मिनट गाइस, यहाँ से एक बार देखना ज़रा, इस केव के अंदर से बाहर का नज़ारा क्या ही खूबसूरत लग रहा है। क्योंकि गाइस ये है मेरे शेडर्स का कमाल। अब गाइस मेरे पास वाली चीज़ों में मेरे को ब्लर मिल रहा है और दूर वाली चीज़ों में फोकस भी मिल रहा है।
जैसे एक कैमरा के लेंस में होता है। जिस वजह से गाइस ये काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लुक दे रहा है। और फिलहाल अपनी केव के एंट्रेंस का काम यहाँ तक पहुँच चुका है। मैंने गाइस आपको बताया था बीच वाला सेंटर डिज़ाइन वो बन चुका है और हमारे पास ऊपर एक काफ़ी बढ़िया प्लेटफॉर्म बन चुका है जिसके ऊपर मैं चल भी सकता हूँ। और यहाँ पे गाइस आने जाने का एक रास्ता बनाना अभी भी बाकी है। बट फिलहाल हम बनाने वाले अपने केव का मैसिव एंट्रेंस जो बनने वाला है एक आर्च पे। इसके लिए मेरे को लगेगा तेरी स्काफोल्डिंग्स कहाँ गई? गाइस मेरी स्काफोल्डिंग्स जा चुकी है, यानी मेरे को फिर से स्काफोल्डिंग्स लेने के लिए कासल जाना पड़ेगा। गाइस मैंने एक ट्रिक तो सीख ली है। अगर आपको ब्रेक इंस्टेंट ब्रेक लगानी है ना तो अपने स्काफोल्डिंग्स पे हल्का सा झटका दो। स्काफोल्डिंग्स करो, अपने रॉकेट्स पे हल्का सा झटका दो। सडन टर्न आपकी स्पीड को काफ़ी ज़्यादा ही स्लो कर देता है। मैं फ़िलहाल स्काफोल्डिंग का यूज़ करता हूँ यहाँ पे अच्छे खासा, और मेरे को यहाँ पे भी स्काफोल्डिंग्स की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत पड़ने वाली है। चलो स्काफोल्डिंग्स तो अच्छे खासे लग चुके और यहाँ फ़िलहाल मैं एक मैसिव सा डिज़ाइन बनाने वाला हूँ। वन टू थ्री थ्री उस साइड लगाते हैं। यहाँ लगेगा एक स्टेयर, और यहाँ गाइस मैं फ़िलहाल एक हाफ सर्कल बनाने वाला हूँ हमारा आर्च बनाने के लिए, जिससे गाइस एक बढ़िया सी लुक आएगी। फ़िलहाल इसको लगाते हैं, दो इधर आएंगे, अनदर वन इधर, और ये गायब होगा। और, और हमारे डिज़ाइन में फ़िलहाल काफ़ी सारी कमी है। मैं थोड़ी बहुत गड़बड़ी कर चुका हूँ, आई मीन काफ़ी गड़बड़ी कर चुका हूँ। अब ज़रा इस गड़बड़ी को सही किया जाए, जिसके लिए गाइस मेरे को फ़िलहाल यहाँ से थोड़े ब्लॉक्स एक्सटेंड करने पड़ेंगे। उतरी हम यहाँ से गाइस दो ब्लॉक्स और एक्सटेंड करते हैं, one and two, this much, this should be enough. एक ब्लॉक कम कर देता हूँ।
काफ़ी ज़्यादा ही गंदा ब्लर आ रहा है इधर। और अभी गाइस फ़िलहाल रात होने वाली है, मेरे पोशंस का इससे बढ़िया टाइम नहीं हो सकता यूज़ करने का। और हमें अच्छी खासी फ़िलहाल ब्राइटनेस मिल चुकी है। मेरे को यहाँ फ़िलहाल एक ब्लॉक प्लेस करना है। और तेरी। हमारा आज का लगभग आधा हिस्सा कंप्लीट है और अभी मेरे को इस पूरा आर्च कंप्लीट करना है, उसके पीछे वुड फिल करना है और भी बहुत सारी चीज़ें करनी है। तो मैं ये आर्च और उसकी सारी चीज़ें कंप्लीट करता हूँ। आई I mean mean, मैं पहला आधा हिस्सा कंप्लीट करता हूँ अपने काम का, बाकी हिस्सा हम बाद में करते रहते हैं, मतलब मज़े से करते रहते हैं। तो फिलहाल इतना तो हो जाए। गाइस मैं फ़िलहाल काफ़ी ज़्यादा हाइट पे पहुँच चुका हूँ और हमारे केव का एंट्रेंस जो है वो तैयार हो चुका है। आई I mean mean, तैयार पूरा तो नहीं हुआ बट हो चुका है, उसकी शेप रेडी है। अब गाइस हमारा केव एंट्रेंस कुछ ऐसा दिख रहा है, कितना ज़्यादा मैसिव और कितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिख रहा है। हमारे मैंने गाइस यहाँ पे क्या किया है, मैंने यहाँ पे एक सिंपल सा आर्च बनाया है और इसी आर्च की साइज में मैं इसको पीछे एक्सटेंड करने वाला हूँ और फिलहाल एक स्टेयर की लेवल बनाने वाला हूँ। बट साथ ही साथ गाइस मैंने इसको ऊपर से भी कवर कर दिया है। देख सकते हो गाइस, जैसे कि मैंने यहाँ वुड का और कंक्रीट का पैटर्न डाला था, उसी पैटर्न में मैंने गाइस इसको ऊपर भी कंप्लीट कर दिया, जैसे ये ऊपर से भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रहा है, यानी ऊपर से कोई भी आराम से अंदर घुस नहीं सकता, पर यहाँ माउंटेन में तो चढ़ ही सकता है। अब गाइस यहाँ ऊपर आओ और माउंटेन चढ़ो मज़े से। वैसे यहाँ माउंटेन वाली केव बची कि नहीं? और इस इस दौरान गाइस मैंने वो माउंटेन वाली केव को भी कवर कर दिया जो हमारे इस एरिया को कवर करती है। अभी भी गाइस काफ़ी ज़्यादा एरिया बाकी आपको दिखाता हूँ ज़रा। और तेरी। अब गाइस देख सकते हो ये हमारे केव का एंट्रेंस है जिसको हमने अभी इतना ही बनाया और फिलहाल नाइट विजन एक और पड़ा है। देखो ज़रा, उत्तरी घात लगा के बैठे हो और हम आपको मारने के लिए इधर बैठ आ गए। गाइस ये हमारे केव का एंट्रेंस जो फिलहाल एक सर्कल है और ऐसे सेमी सर्कल है, उसके साथ थोड़ी थोड़ी लाइंस लाइंस हैं। और अभी गाइस मैं इसको क्या करने वाला हूँ, मैं काफ़ी ज़्यादा अंदर तक लेके जाने वाला हूँ। फिलहाल मैंने एक लेयर बनाई है, अभी मैं एक लेयर स्टेयर के बनाने वाला हूँ और दो लेयर सेम ऐसी ही बनाने वाला हूँ जो ठीक आगे तक जाएंगी और एक काफ़ी बढ़िया प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करेंगे। उसके बाद देखते हैं हम क्या करने वाले हैं, मतलब बनाने इसको काफ़ी बढ़िया वाले हैं। और अभी भी गाइस यहाँ साइड के एजेस आप देख सकते हो, और ये रहेगा इस, इसके साइड के एजेस हो गए अभी तक पूरे खुले और मैं इसी शेप को यहाँ आगे कंटिन्यू करने वाला हूँ, थोड़ा सा डाउनफॉल देते हुए, जिससे ये इसकी साइड लुक भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होने वाली है। तो मैं सबसे पहले यहाँ फ़िलहाल मेरे पास गाइस जितने भी वुड लॉक्स थे वो सारे ख़त्म हो चुके हैं। मैं अभी अभी जाके वुड लेके आ रहा हूँ बहुत सारी, और मैं यहाँ अंदर आऊँगा और जितने भी वुड है ना इनके लॉक्स बनाऊँगा। आई थिंक मेरे बैग में जगह नहीं होने वाली, तो मैं बाकी वुड लॉक बाद में बनाऊँगा। तो जितने बनते हैं उनको यूज़ करने वाला हूँ। और फिलहाल हम उधर जाने वाला हूँ। आउच। तो सबसे पहले इसका डिज़ाइन कंप्लीट किया जाए। तो गाइस मैं अभी जाके लेके आ रहा हूँ बहुत सारे मॉसी ब्लॉक्स। अब मॉसी ब्लॉक्स का क्या काम है गाइस, ये पूरा का पूरा सिंपल स्टोन बन चुका है जो एक कंक्रीट स्ट्रक्चर लगता है गाइस। इसमें कोई वेरिएशंस नहीं है। जैसे कि जो मैंने यहाँ फ्लोर पे वेरिएशंस डाली हुई, कई तरह के स्टोन्स लगाए हुए हैं, पर यहाँ कुछ नहीं है। जैसे गाइस मैं यहाँ डालने वाला हूँ बहुत सारी वेरिएशन और इसको काफ़ी ज़्यादा अच्छे से डेकोरेट भी करने वाला हूँ। देख सकते हैं सिंपल वुड है। हमारे केव का एंट्रेंस इतना बन चुका है, बट अभी भी बहुत सारा काम बाकी है। और आप देख सकते हो इस केव को मैं फ़िलहाल मैंने इसको एक Support एक स्ट्रक्चर दे रखा हुआ है। यहाँ साइड पे मैंने कुछ नहीं बनाया पर मैं बनाने वाला हूँ। मतलब ये काफ़ी ज़्यादा लाइविटेटिंग लग रहे हैं, ऐसा लग रहा है भाई जादू से आ गया है। तो इस चीज़ को थोड़ा नेचुरल लुकिंग और थोड़ा सा मतलब फिर ढंग के इंजीनियर ने बनाया भाई, ऐसा दिखाने के लिए मैं इस पर काफ़ी ज़्यादा अभी डेकोरेशन करने वाला हूँ और कई सारी फिनिशिंग टचेस देने वाला हूँ। बट सबसे पहले मैं क्या करने वाला हूँ, मेरे पास जितने भी ब्लॉक्स हैं ना, मैं फिलहाल चेस्ट काफ़ी सारे ये लेके आ रखा हूँ। इनको कहते हैं हमारे फर्नेसेस। मेरे पास यहाँ जितने भी फर्नेस हैं मैं सभी फर्नेस को यहीं प्लेस करने वाला हूँ और यहीं पे एक ऑटोमेटिक फर्नेस बनाने वाला हूँ। और चलो यहाँ पे जितने भी फर्नेस है सबको प्लेस किया जाए और यहाँ पे अपना काम शुरू किया जाए। मैं यहाँ पे गाइस मेरे पास जितने भी स्टोन्स हैं इनसे पॉलिश्ड स्टोन्स बनाने वाला हूँ। उनके बाद मौसी को मौसी ब्लॉक्स को अप्लाई करके काफ़ी सारी और चीज़ें करने वाला हूँ। और मैं स्टोन कम लेके आया हूँ, यानी मेरे को स्टोन फार्म जाना पड़ेगा, चक्कर तो लगेगा। काश गाइस मेरा रिप्ले मोड इस टाइम काम कर रहा होता तो मैं आपको दिखाता कि मैंने ये सारा कुछ कैसे बनाया। गाइस कुछ टेक्निकल इश्यूज हैं, जैसे मैं जब भी रिप्ले रिकॉर्ड करता हूँ ना, रिप्ले हो जाती है मेरी अच्छे से रिकॉर्ड पर, जब दिखाने की बारी आती है, मतलब जब भी उसकी एडिटिंग की बारी आती है तो मेरे सामने होता है एक ब्लैंक, मतलब गेम के अंदर कुछ शो ही नहीं हो रहा होता। तो रिकॉर्डिंग्स में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स आ रही है, जिसको मैं फिलहाल फाइंड आउट करने की कोशिश करूँ, मतलब प्रॉब्लम क्या है, पर समझ नहीं आ रहा। तो गाइस जैसे हमारे आप सी बोर्ड पे आते हो, आप पहुँचोगे हमारे इस मैसिव केव एंट्रेंस के तरफ, जो काफ़ी ज़्यादा ही मैसिव है। मैं सोचा इनमें थोड़ी सी और वेरिएशन डाल दूँ, पर फिलहाल ये काफ़ी ज़्यादा बेटर लग रहे हैं। ये गाइस हमारे अंडरग्राउंड सिटी का मैसिव केव एंट्रेंस, जो काफ़ी ज़्यादा ही मैसिव है। और यहाँ अंदर देखने के लिए आपको फिलहाल नाइट विजन लगेगा।
और ये है गाइस हमारा मैसिव केव एंट्रेंस। गाइस इसका साइज इतना बड़ा है ना, आप इसके अंदर से एक सबमरीन भी लेके जा सकते हो, पर यहाँ स्टेयर से उतारोगे कैसे? यहाँ गाइस गेट के पास काफ़ी सारे गार्ड्स बैठे हुए हैं, आप देख सकते हो यहाँ पे ये गार्ड्स बैठे हुए हैं। और यहाँ नीचे आते ही हम पहुँच चुके हैं अपनी केव के अंदर, जो काफ़ी ज़्यादा ही मैसिव है। और गाइस यहाँ के स्ट्रक्चर को Support किया जाता है ऊपर से। आप जिस प्लेटफॉर्म पर फिलहाल मैं देख, जिस प्लेटफॉर्म पर मैं खड़ा हूँ, इस प्लेटफॉर्म को Support किया जाता है ऊपर से। देख सकते हो ये सारी प्लेटफॉर्म हैंगिंग है और सारा वजन इन छोटे हिस्सों पे संभाला हुआ है। और यहाँ पे हमें मिल जाते हैं साइड में ब्रिजेस, जिनकी मदद से आप केव में इजीली जा सकते हो। और इन पर भी गाइस मैंने काफ़ी ज़्यादा ही मेहनत लगाई है। और मैं आपको एक बार नीचे चल के दिखाता हूँ, नीचे से ओ, तेरी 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 नीचे से इसकी लुक कैसी ही लग रही है। तो मेरे को फिलहाल बो एंड एरो की ज़रूरत है। इधर पहले ये स्कली हटाओ, ये तो जाएगा। अब ज़ॉम्बीज हटाओ, एक दो तीन चार और ये पांचवा। तो गाइस टोटल पांच एरो खाने के बाद ये तीन ज़ॉम्बीज़ गए हैं और काफ़ी ज़्यादा बढ़िया एक्सपी मिल चुकी है। और हमारा केव एंट्रेंस केव के अंदर से कुछ ऐसा लगता है। ये देखो इस यहाँ से हमने पूरे के पूरे स्ट्रक्चर को नीचे से Support दिया हुआ है। और ये सामने का जो एरिया है ना गाइस, ये लेविटेट कर रहा है और इसको हैंग किया गया है इतने बड़े बड़े बोल्ट्स की मदद से। देखो तो ज़रा क्या ही लुक आ रही है। और यहाँ बस कोई ज़ॉम्बी ना हो, वहाँ गाइस एमरल्ड है। और यहाँ पे गाइस केव के अंदर आने के लिए आपको काफ़ी बढ़िया सा रास्ता मिल जाता है। और दूसरी तरफ मैं काफ़ी बढ़िया सा रास्ता बनाने वाला हूँ। फिलहाल ये बाहर से कुछ, अंदर से कुछ ऐसा लगता है। और यहाँ पे गाइस आप अपना सामान वगैरह आराम से आप मूव कर सकते हो। यहाँ केव में भी आ सकते हो, देख सकते हो ये जो सारी चीज़ें हैं इस केव में मैंने किस तरह ढालने की कोशिश की, जैसे ये इस केव का ही हिस्सा है। और अभी इस केव को गाइस मैं आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया तरीके से दिखाने वाला था। ये देखो ये काफ़ी ज़्यादा मस्त हैंगिंग है और यहाँ पे भी मैं काफ़ी सारी चीज़ें और करने वाला हूँ। ये तो जस्ट शुरुआत है। और हमारे केव का मैसिव एंट्रेंस ये रहा, देखो तो ज़रा क्या ही सही लगता है। और ज़ॉम्बी किधर है? ज़ॉम्बी को छोड़ो। अब गाइस हम ऊपर कैसे जाए? तो यहाँ हमारे पास एक गेट है, इसको खोलेंगे, यहाँ अंदर आएंगे और यहाँ गाइस अंदर काफ़ी बड़ा एक एम्प्टी पोर्शन है जिसको मैंने खाली छोड़ दिया। और फिलहाल मैं सोच रहा हूँ यहाँ अंदर क्या करूँ, स्लैब्स लगा दूँ जिससे काफ़ी सारी मॉब स्पॉनिंग यहाँ रुक जाएगी और यहाँ से हम यहाँ बाहर आ सकते हैं। आप नज़र रख सकते हो सी पोर्ट पे कौन आ रहा है, कौन जा रहा है, कहाँ जा रहा है। और गाइस ये तो थी इसकी डे लुक। फिलहाल मैं सोच रहा हूँ इसकी नाइट लुक कैसी लगेगी।
गाइस हमारा मैसिव केव एंट्रेंस मैप में कुछ ऐसा दिखता है और अभी सबसे बढ़िया मोमेंट है इसको रात में देखने का, जो रात में गाइस ये दिखता ही नहीं है। हमें चाहिए एक और पोर्शन ऑफ नाइट विजन जो फिलहाल ख़त्म हो चुके हैं। ओ तेरी। तो गाइस रात को इसकी लुक अंदर से काफ़ी ज़्यादा ही बढ़िया आ रही है। बट फिलहाल गाइस मैंने एक और छोटा सा चेंज किया है जो आपको दिखाना बहुत ज़्यादा ही ज़रूरी है, और वो है हमारे lighthouse में। गाइस हमारी lighthouse का जो लाइट है वो अब ऑटोमेटिक हो चुका है, यानी मेरे को इसको मैनुअली ना ही चालू करना पड़ता है ना ही मैनुअली इसको बंद करना पड़ता है। मैं उस स्विच को हटा चुका हूँ और वो सारा काम होता है इस नए वायरिंग की मदद से। और ये वायरिंग जा कहाँ रही है आपको दिखाता हूँ ज़रा। ये जितने भी आप गाइस वायरिंग देख रहे हो ये सब कनेक्टेड है इस प्लेट से। गाइस अगर मैं इसको डे पे कर देता हूँ तो ये डे मोड पे ऑटोमेटिकली लाइट्स बंद हो जाती हैं, और, और तेरी नाइट मोड पे ये लाइट्स ऑटोमेटिकली चालू हो जाती है। जैसे गाइस यहाँ नाइट होती है यहाँ ऑटोमेटिकली लाइट्स चालू हो जाती है, और जैसे दिन होता है ये लाइट्स ऑटोमेटिकली बंद हो जाती है, यानी लाइट्स के ख़राब होने का झंझट गया। ये फुल्ली ऑटोमेटिक लाइट है। और मैं ज़्यादा पका रहा हूँ मैं जानता हूँ, तो मैं यहाँ से निकलता हूँ तोड़ के। तो ठीक है आज की वीडियो यहीं तक। वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, चैनल में पहली बार हो तो Subscribe करना। मैं फिलहाल नीचे गिरने वाला हूँ।
My heart rages around like an ocean in my head because there are so many things that I left unsaid.